कहते हैं पति और पत्नी की जौरी सात जर्मों की जौरी होती है लेकिन आज के दोर में यह जोरी एक ही जर्म तक अच्छे से टिक जाए तो बहुत होता है पदी और पतनी के बीच रिष्टे अच्छे होंगे या फिर बुड़े होंगे इनमें आपके आसपास की इनर्जी की बहुत बड़ी भूमिका होती है आपको हमेशा ही ये कुशिस करनी चाहिए कि आपके आसपास सिर्फ सकारादम कुरजा अधिक हो और नकारादम मुरजा का नामों निसान भी न हो किसी भी दिन को सफल और सुखर बनाने में सुबह का समय बहुत माइने रखता है चाने के निती के अनुसार यदि महिला उस सुबह उट गर अपने पते के साथ कुछ खास काम करती है तो आपके रिष्टे बहुत यदिक मधूर बनते हैं और मीठा बन रहता है और आपका भाग्य भी इससे चमकता है तो आईए जानते हैं ऐसे उन कारियों के बारे में जि पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूलें साथी नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हनलेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक ततकाले पहुंस सकें योगा ये दिस सुबह सुबह पती और पत्नी मिलकर एक साथ योगा करते हैं तो उससे वो दोनों ही फेट रहेंगे और उनका दिमाग भी सांत रहेगा इससे सकारात्म पुर्जवी उत्पन्ने रहेगी जिससे तमपती के बीच लड़ाई जगड़े भी नहीं होंगे इस कारण उन दोनों की दंचरिया अच्छे से गुजर सकती है प्रेम यदि दिन की सुरुवात पती और पत्नी प्रेम के साथ करते हैं तो उनका मोड फ्रेस हो जाता है दिन भर आपके अंदर उत्सा और जूस भी रहता है और इसके बाद आप अपने सभी कारे अधिक उर्जा के साथ कर पाते हैं और इससे आपस में प्रेम और उस्वास भी बना रहता है इसलिए सुबह उटकर पति पत्नी को प्रेम अवश्टर ही करना चाहिए और एक दूसरे का आलिकर भी करना जाहिए भगवान को नमन सुबह सुबह भगवान का अश्रवाद लेने से दिन की सुरुवात अच्छी होती है ये आपके सर जान करके पती-पत्मी साथ में मिलकर तुलसी माता को यदी चल देते हैं तो उनकी जोड़ी पूरी जीवन घर अच्छी पनी रहती है और अन्य लोग भी अपने लिए ऐसी ही जोड़ी की कामना भगवान से भी करने लगते हैं ऐसे लोगों की वैवाहिक जीवन में कभी को दोस्तों मुझे उमीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत ही पसंद आई होंगी और आप सभी के बहुत ही काम माने वादी हैं ऐसी और भी धिरू जानकारी के लिए अपलगतार हमने चनल पर बने रहें अगले वीडियो में एक नई जानकारी और अन्बुश जानक इस प्रकारी कमाम में ग्रानकारी मुझे आप में पमीकर मानी के अहां बना नहां एक